Citadel के पाँचवें एपिसोड की शुरुआत चौथे एपिसोड को कंटिन्यू करते हुए होती है, जहाँ कार्टर नाडिया को कहता है, ये धोखेबाज है, इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अब यहाँ से कहानी नौ साल पहले की दिखाई जाती है, जहाँ एथेंस में नाडिया और मेसन एक साथ होते हैं। नाडिया पूछती है, क्या ओस्की और डाविक मिल गए? तो मेसन कहता है, अभी नहीं। फिर नाडिया कहती है कि मुझे सेलेस्ट से बात कर लेनी चाहिए, पर मेसन ऐसा करने से मना करता है क्योंकि ये प्रोटोकॉल के खिलाफ होता है। नाडिया और मेसन अपने नए मिशन पर जाने के बारे में बात करते हैं। इसी बीच मेसन नाडिया को शादी के लिए प्रपोज कर देता है। यहाँ से सीन कट कर बर्नार्ड को दिखाया जाता है, जो एंड्रेस को सेलेस्ट के बारे में बताता है कि वो अभी जिंदा है और वो उसे मिलवा सकता है। ये सुनकर एंड्रेस बर्नार्ड की रस्सी काट देता है, उसे भगाने का प्लान बताता है। लेकिन तभी डालिया वहां आकर एंड्रेस के सिर में गन से शूट कर उसे मार डालती है। डालिया बर्नार्ड से कहती है, एक वक्त था जब मैं तुम्हारी रिस्पेक्ट करती थी, पर तजुर्बे से मैंने ये जाना कि दुनिया का सबसे खतरनाक वेपन न्यूक्लियर या बायोकेमिकल वेपन नहीं है, बल्कि खुद Citadel है। इस पर बर्नार्ड कहता है कि अगर थॉमस यहाँ होता तो तुम्हारा ये चेहरा देखकर दोबारा मर जाता। थॉमस का नाम सुन डालिया को गुस्सा आ जाता है। वो बर्नार्ड के चेहरे पर थूक देती है और कहती है कि अपनी गंदी जुबान से उसका नाम भी मत लेना, वो भी दुनिया से सारे खतरनाक हथियार को ढूंढकर खत्म करना चाहता था। तो बर्नार्ड कहता है, इसके लिए तुम लोगों ने दुनिया के हजारों जासूसों को मारा है। इस पर डालिया कहती है कि मैं आगे भी यही करती रहूंगी ताकि मासूमों की जानें जा जाए, उन्हें अपने परिवार को खोना न पड़े जैसे मैंने खोया था। फिर वो Citadel एजेंट के बारे में बात करती है जिसने Citadel को ही धोखा दिया था। यहाँ से कहानी फिर से नौ साल के फ्लैशबैक में दिखाया जाता है, जहाँ नाडिया को सेलेस्ट के बारे में पता चलता है कि उसे बैक स्टॉप किया गया, उसकी परमिशन बर्नार्ड ने दी है। नाडिया ये देख बहुत ज़्यादा गुस्सा होती है और बर्नार्ड के पास जाकर पूछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया, क्या इस बारे में मेसन को पता है? जिस पर बर्नार्ड कुछ नहीं बोलता। उसके चुप रहने का इशारा ही यही होता है कि मेसन को ये बात पता थी। तब उसे समझ आता है कि मेसन उसे सेलेस्ट से मिलने से क्यों मना कर रहा था। अगले दिन नाडिया मेसन से मिलने एक रेस्टोरेंट में जाती है और घूमे फिरा के पूछती है कि बर्नार्ड ने सेलेस्ट का बैक स्टॉप किया है, क्या तुम्हें इसके बारे में पता था? तो मेसन कहता है नहीं। फिर नाडिया कहती है कि मुझे पता है कि ये सब तुमने किया है। तब मेसन कहता है कि मैंने ये सब तुम्हें बचाने के लिए किया है, मुझे पता था कि उसकी तुम्हारे पास है और मैं ये नहीं जानना चाहता था कि तुमने उसके साथ क्या किया, क्योंकि अगर मैं ये जान जाता तो फ़र्ज़ निभाना मुश्किल हो जाता। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत लोगों को खोया और मैं तुम्हें नहीं खोना चाहता था। तब नाडिया कहती है कि अगर तुम पूछो तो मैं बता देती। मेसन ये सुन पूछता है, क्या तुम वही गद्दार हो और अब क्या करने वाली हो? इस पर नाडिया हंसते हुए कहती है कि क्या तुम्हें लगता है कि मैं गद्दार हूँ? आगे बताती है कि उसने ओजगी को डिस्ट्रॉय कर दिया है क्योंकि इतनी खतरनाक टेक्नोलॉजी वाली वेपन किसी के हाथ में सेफ नहीं, ना Citadel के और ना ही Manticore के। नाडिया मेसन से कहती है कि वो बर्नार्ड से कहे कि वो सेलेस्ट की मेमोरी को वापस डीएक्टिवेट करे, पर मेसन ऐसा नहीं करता क्योंकि उसने सेलेस्ट की मेमोरी को सिस्टम से ही डिलीट कर दिया है।
ऐसा उसने इसलिए किया क्योंकि मेसन नाडिया से बहुत प्यार करता होता है। ये सुन नाडिया को काफ़ी ज़्यादा झटका लगता है। नाडिया मेसन से गुस्से में कहती है कि तुम तो मुझे अच्छे से जानते तक नहीं हो। इस पर मेसन कहता है कि तुमने कभी मौका ही नहीं दिया। यहाँ मेसन समझ जाता है कि नाडिया यहाँ से भागना चाहती है Citadel और उसे छोड़ के, और वो ये भी समझ जाता है कि उन दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ वो उसी पर थोप के जाना चाहती होती है। पर नाडिया को ये सब बातें बकवास लगती हैं। फिर मेसन बताता है कि वो स्पाई कैसे बना। जब वो पाँच साल का था तब उसके डैड मर गए, उसकी माँ उसे छोड़ के चली गई। तब Citadel ने उसे पहचान दी। पर नाडिया के जासूस बनने की कहानी बिल्कुल अलग होती है। उसके पास उसकी फैमिली थी। उसने Citadel इसलिए ज्वाइन किया क्योंकि वो खुद से छुप रही है। मेसन कहता है कि एक बार तुमने पूछा था कि क्या कोई जासूस अच्छा प्यार कर सकता है, तो इसका जवाब हाँ मैं कर सकता हूँ, पर क्या तुम कर सकती हो? नाडिया कहती कि हाँ मैं भी कर सकती हूँ, बस तुमसे नहीं कर सकती। फिर उसकी दी हुई रिंग वापस कर वहाँ से चली जाती है। अगले दिन नाडिया एक राही गंभीर नाम के आदमी से मिलने जाती है जो उसे पासपोर्ट देकर कहता है कि अब उसे वेलेंसिया जाना होगा। इस पर नाडिया कहती है कि मुझे यहाँ कुछ काम निपटाना है। फिर वो आदमी पूछता है कि मिशन का क्या करना है, तो नाडिया कहती है उसे कभी नहीं पता चलेगा और जब तक पता चलेगा तब तक मैं यहाँ से निकल चुकी होंगी। अब कहानी फिर से प्रेजेंट में दिखाई जाती है जहाँ कार्टर कहता है कि नाडिया पर भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि वो Manticore के साथ काम करती है, वो राही नाम के क्रिमिनल से मिली है। Citadel के मिटने से पहले वो उससे मिलने गई थी। मेसन ये सुन थोड़ा शॉक्ड हो जाता है। तभी वहाँ कुछ लोगों के आने की आहट आती है तो नाडिया कहती है कि हमें यहाँ से जल्द से जल्द निकलना होगा। दूसरी तरफ डालिया बर्नार्ड से न्यूक्लियर वेपन के कोड मांगती है और बताती है कि उसे उसके परिवार और मेसन के परिवार वालों का पता चल गया है। कोड ना बताने पर वो कभी उन पर बॉम्ब गिरा सकती है। लास्ट चांस देते हुए डालिया बॉम्ब गिराने का ऑर्डर दे देती है। तब बर्नार्ड उसे रुकने को कहता है और कोड बता देता है। कोड जानने के बाद भी डालिया अपने आदमियों को बर्नार्ड और मेसन के परिवार वालों को मारने का ऑर्डर दे देती है। बर्नार्ड उसे ऐसा करने से मना करता है। तब डालिया कहती है जैसे को तैसा, याद करो तुमने मेरे साथ क्या किया था। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। बर्नार्ड की बेटी को पता चल जाता है कि उन पर हमला होने वाला है, इसलिए सब फ़ौरन वहाँ से निकलने लगते हैं। डाविक डालिया को फ़ोन कर बताता है कि Manticore के ब्लैक साइट में घुसकर नाडिया और मेसन कार्टर को भगा ले गए हैं और अब वो देश छोड़कर भागने वाले हैं। डालिया कहती है चाहे जैसे भी हो उन्हें पकड़ो। आगे बताती है कि हमें न्यूक्लियर वेपन के कोड मिल गए हैं, अब बस मेसन की ज़रूरत है। और कहती है कि तुम्हें वेलेंसिया जाना होगा। हमें पता चला है कि राही और नाडिया बात कर रहे थे और शायद राही के पास नाडिया की कोई खास चीज़ है। डालिया डाविक से झूठ कहती है कि बर्नार्ड ने एंड्रेस को मार दिया। मिशन और कार्टर नाडिया से जवाब मांगते हैं कि आखिर वो है कौन। नाडिया कहती है कि मेरी वजह से तुम लोग जिंदा हो और वैसे भी हम में से कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है, ये तुम लोग भी जानते हो।
नाडिया कार्टर से कहती है कि तुमने सेलेस के साथ जो किया उसके बाद भी तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। कार्टर कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ कि मैंने जो किया गलत किया, पर तुमने तो Citadel को बर्बाद कर दिया। मैं जानता हूँ कि तुम Citadel के ख़त्म होने से पहले वेलेंसिया में जाकर छुप के बैठी थी और वो भी राही गंभीर के साथ। तुम दोनों Manticore के लिए काम करते हो। तब मेसन पूछता है कि आखिर वेलेंसिया में है क्या, जिस पर नाडिया आखिरकार बताती है कि वहाँ मेरी एक बेटी है, मैं गद्दार नहीं हूँ, बस अपनी बेटी को बचा कर रखना चाहती थी। फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि नाडिया राही को फ़ोन कर बताती है कि वो प्रेग्नेंट है और यहाँ से निकलना चाहती है, पर मेसन को इस बारे में कुछ नहीं बताना चाहती। फिर राही से पासपोर्ट लेके वो भी वेलेंसिया चली जाती है और वहीं अपने बच्चे को जन्म देती है। फिर बताती है कि उसे अपनी बेटी को देखे आठ साल हो गए हैं। मेसन ये सुन शॉक्ड हो जाता है कि उसकी एक बेटी भी है। नाडिया ये बात मेसन को इसलिए नहीं बताती क्योंकि वो समझती थी कि मेसन ये जानना डिज़र्व ही नहीं करता। उन दोनों के अलग होने के बाद ये बात बताना नाडिया के लिए मुश्किल भी था। उधर वॉशिंगटन में डालिया एक औरत क्रिस्टोफर से मिलती है जो उन अमीर घरानों से ताल्लुक़ रखती है जो Manticore को कंट्रोल करते हैं। वो डालिया से कहती है कि तुम अच्छा काम कर रही हो, उनकी नज़रों में तुम्हारी इज्जत और बढ़ गई है। डालिया का एजेंट बताता है कि उन्होंने रशिया को रोक लगा लिया है ताकि वो न्यूक्लियर वेपन को ट्रैक ना कर सके, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि Manticore को भी उस वेपन को एक्सेस नहीं कर सकते। डालिया बताती है कि उसे बायोमेट्रिक तरीके से एक्सेस किया जा सकता है, पर उसके लिए मेसन की ज़रूरत है। तो वहीं मेसन पूछता है कि हमारी बेटी किसके पास है। कार्टर कहता है कि राही गंभीर के पास और वो एक टेररिस्ट है। इस पर नाडिया कहती है कि वो कोई टेररिस्ट नहीं बल्कि मेरे पिता हैं। फिर फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि उसे ग्रेस का कॉल आता है। वो कहती है कि वो उसे ढूंढ लेगी, इसलिए नाडिया इटली जाने का मन बना लेती है। राही उसे रोकने की कोशिश करता है पर नाडिया नहीं मानती। वो कहती है कि मेसन को बच्चे के बारे में जानने का हक है और जानने से पहले अपने पिता से कहती है कि मुझे पता है आप अपना और मेरी बेटी का ख्याल रख लेंगे। फिर अपनी बेटी को ब्रेसलेट पहनाकर उसे आशा नाम दे देती है और चली जाती है। अब प्रेजेंट में Manticore के आदमी आकर उन तीनों को घेर लेते हैं। यामाजाकी कहता है कि कोई है जो मेसन से बात करना चाहता है और कोई भी उसे या उसके दोस्तों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये सुन मेसन आगे बढ़ता है और डालिया से बात करता है जो उसे एक ऑफर देती है और बताती है कि पैसिफिक ओशन में एक पनडुब्बी है, उसमें कुछ ऐसा है जो मुझे चाहिए, इसके लिए मेसन की ज़रूरत पड़ेगी। मेसन ऐसा करने से मना कर देता है। तब यामाजाकी उसे उसकी बेटी का ब्रेसलेट दिखाता है जिसे देख नाडिया डरने लगती है। डालिया कहती है कि तुम्हें ये काम करना ही होगा क्योंकि तुम्हारी बेटी मेरे कब्जे में है। और इसी के साथ Citadel का पांचवा एपिसोड खत्म होता है। आगे के एपिसोड को जानने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।